दोस्तों, आज की ये मूवी वैसे तो एक सिंपल स्टोरी से शुरू होती है, लेकिन लास्ट में जाकर इसमें जो ट्विस्ट है वो इस मूवी की असली जान है और इस मूवी को एक अलग ही लेवल पर ले जाकर खड़ा कर देती है। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस मूवी को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आप इसको अच्छी तरह से एक्सपीरियंस कर पाएं। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की ये जबरदस्त एक्सप्लेनेशन। तो मूवी की शुरुआत होती है एक अंधेरी रात से, जहां हमें घर में एक औरत को दिखाया जाता है। वो औरत पता नहीं क्यों लेकिन काफी चिल्ला रही होती है। इसी दौरान बाहर काफी तेज बारिश भी हो रही होती है और तभी हमें उस घर के अंदर एक लाश दिखती है जो खून से पूरी तरह लथपथ होती है। कोई उस लाश को घसीट कर ले जा रहा होता है। अब सीन यहाँ से फ्लैशबैक में जाता है, जहां हम हेमा नाम की एक औरत को देखते हैं जो फिलहाल बहुत ही मायूसी के साथ अपनी कार में कहीं जा रही होती है। At the same time opposite side से रोशन नाम का एक बंदा अपनी बाइक में आ रहा होता है। ड्राइविंग करते समय पता नहीं हेमा का ध्यान कहां पर होता है, वो रॉन्ग रूट में आकर रोशन को ठोक देती है, जिसकी वजह से रोशन का एक हल्का सा एक्सीडेंट हो जाता है। हेमा फौरन अपनी गलती का एहसास करते हुए अपनी गाड़ी से उतरकर रोशन को हॉस्पिटल ले जाने लगती है। अब हॉस्पिटल आने के बाद रोशन के हाथ को बैंडेज किया जाता है। शायद रोशन का हाथ कुछ ज्यादा ही जख्मी हो चुका था। खैर, अब हेमा फिर भी वहीं पर होती है और अंदर से बहुत घबराई हुई होती है कि कहीं रोशन के हाथ का फ्रैक्चर ना हुआ हो, और इस बीच वो रोशन को बार बार सॉरी भी बोलने लगती है। हालांकि रोशन वैसे तो कुछ नहीं कहता, पर अंदर ही अंदर हेमा को बहुत गालियां दे रहा होता है कि उसकी वजह से मेरा हाथ टूट गया। फाइनली उसके बाद हेमा रोशन को अपनी गाड़ी में उसके घर तक ड्रॉप कर देती है। अब दूसरे दिन जब हेमा अपने घर पर होती है तो हॉस्पिटल से हेमा को कॉल आता है कि रोशन की रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, इसलिए वो आकर उसे कलेक्ट कर ले। तो इसी वजह से हेमा और रोशन डॉक्टर के पास जाते हैं। चेकअप करके डॉक्टर कहने लगता है कि घबराने की कोई बात नहीं है, बस कुछ दिन हाथ से कोई काम नहीं करना है और थोड़ा आराम करने की जरूरत है। ये सुनकर हेमा को काफी रिलीफ महसूस होता है और फिर वो दोनों वहां से निकल पड़ते हैं। रोशन वापस घर आते समय किसी स्टोर में जाकर काफी सारे मैगी के पैकेट्स को खरीदने लगता है, जिसे देखकर हेमा को समझ में आ जाता है कि रोशन अभी सिंगल है, इसके घर में कोई मौजूद नहीं है। इसके बाद हेमा रोशन को उसके घर पर ड्रॉप कर देती है। फिर हेमा जब वापस अपने घर पर आती है तो देखती है कि रोशन अपना फोन उसकी गाड़ी में ही भूल गया है। इसलिए दूसरे दिन हेमा अपने हाथ से ब्रेकफास्ट प्रिपेयर करके रोशन के घर पर जाती है। उसको उसका मोबाइल देकर उसके सामने ब्रेकफास्ट रखती है। ब्रेकफास्ट में पूरियां होती हैं और काफी दिनों बाद रोशन पूरियां खा रहा होता है। उसे वो बहुत ही अच्छी लगती हैं और वो हेमा को thank you बोलता है। हेमा कहने लगती है कि आप अपनी माँ को भी बोल दीजिएगा, वो भी आपको बनाकर खिला देंगी। इन्हीं बातों ही बातों में हेमा को ये बात पता चलती है कि रोशन की माँ अब इस दुनिया में नहीं है और उसकी फैमिली में भी कोई मेंबर नहीं है, यानी रोशन असल में अनाथ है। दूसरे दिन रोशन हेमा को कॉल करके कहीं पर बाहर जाने की बात करता है क्योंकि वो तो बाइक नहीं चला सकता।
तो तभी हेमा को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है कि आपने मुझे क्या समझ रखा है, मैं आपकी काम वाली हूँ क्या? इस तरह से वो रोशन को बहुत डांटने लगती है। अब बेचारा रोशन मायूस होकर फोन को कट करके सो जाता है, लेकिन थोड़ी ही देर बाद दूसरी तरफ से हेमा को एहसास होने लगता है कि रोशन की ये हालत तो इसकी वजह से ही हुई है, इसलिए वो दोबारा रोशन को कॉल करके उसको रेडी होने के लिए कहती है। ये सुनकर रोशन भी बहुत खुश होता है और वापस लौटते वक्त दोनों किसी रेस्टोरेंट में जाकर लंच करने लगते हैं। इसके बाद जब दोनों वापस अपने घर पर आ रहे होते हैं तभी हेमा की कार का टायर पंक्चर हो जाता है। ये देखकर बेचारा रोशन अपने एक हाथ से ही टायर को रिप्लेस करने लगता है। उसे देखकर हेमा भी उसकी मदद करने लगती है और फिर बातों ही बातों में रोशन हेमा को अपने घर पर इनवाइट करता है। अब घर आने के बाद चाय पीते समय रोशन के घर की लाइट चली जाती है। रोशन अब अजीब सा बिहेव करते हुए हेमा को अपनी तरफ खींचने लगता है, लेकिन तभी हेमा रोशन को जोरदार थप्पड़ लगाकर वहां से चली जाती है। अब कुछ दिनों तक तो हेमा और रोशन के बीच कुछ भी बातें नहीं होती। फिर दो दिनों बाद जब रोशन अकेला ही हॉस्पिटल जाता है अपने हाथ के बैंडेजेस को निकलवाने के लिए, तो शॉकिंगली वहां पर हेमा भी आ जाती है। तो अपने हाथों से रोशन के हाथ का बैंडेज निकालते हुए उसको सॉरी बोलने लगती है, यानी हेमा भी रोशन को पसंद करने लगती है। इस तरह इन दोनों की लव जर्नी स्टार्ट हो जाती है। हर रोज मुलाकात करते, कहीं ना कहीं घूमने जाते। इस बीच एक दिन हेमा रोशन से मुलाकात करके वापस अपने घर पर आती है, तो वहां पर हमको ये बात पता चलती है कि हेमा की तो ऑलरेडी शादी हो चुकी है और उसके हस्बैंड का नाम होता है एलेक्स। उसके बाद सीन थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाने लगता है। एक दिन एलेक्स और उसकी फैमिली हेमा को देखने के लिए उसके घर पर आते हैं, लेकिन यहाँ पर हेमा ये नोटिस करती है कि एलेक्स हेमा को नहीं देख रहा, वो हमेशा फोन में चिपका रहता है। ऐसा लगता है कि हेमा में उसको कोई इंटरेस्ट है ही नहीं। लेकिन इसके बावजूद भी हेमा और एलेक्स की शादी हो जाती है। उसी रात दोनों की फैमिलीज वाले बहुत एंजॉय करने लगते हैं। अब थोड़ी देर के बाद हेमा अपने हाथ में दूध का ग्लास लेकर एलेक्स के कमरे में जाती है और उस वक्त एलेक्स किसी से फोन पर बात कर रहा होता है। अब वो अपना फोन कट करके हेमा के पास आता है। थोड़ा रोमांटिकली मूड होने लगता है, लेकिन उसी वक्त एलेक्स को दोबारा कोई कॉल करता है और ऐसा लगता है कि दूसरा वाला बंदा किसी प्रॉब्लम में है। एलेक्स फौरन अपने कपड़े चेंज करके बाहर जाने लगता है। वो हेमा से कहता है कि मैं थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगा। इस तरह से हेमा को वो उस रात अकेला छोड़कर चला जाता है। सुबह होने के बाद हमको ये पता चलता है कि एक्चुअली एलेक्स सोफी नाम की एक लड़की के साथ अफेयर में है और एलेक्स कल रात उसी के पास था। फिर दो दिन बाद एलेक्स की बहन एलेक्स को बहुत डांटने लगती है कि तुम हेमा को इतना टाइम क्यों नहीं दे रहे हो, हर वक्त काम इंपॉर्टेंट नहीं है, वो नई नई हमारे घर पर आई है, उसका ख्याल रखो। तो उसी रात एलेक्स हेमा को लेकर डिनर के लिए किसी रेस्टोरेंट में जाता है और उस वक्त भी एलेक्स किसी के साथ फोन में बिजी होता है। अब एलेक्स को बिजी देखकर हेमा खुद खाने का ऑर्डर देने लगती है और जब वो खाना टेबल पर आता है तो एलेक्स को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, इसलिए वो हेमा को बहुत डांटने लगता है कि मैं ऐसा खाना नहीं खाता। अब वहां सभी लोगों के सामने हेमा शर्मिंदा होने लगती है। फिर एक दिन जब एलेक्स और सोफी एक जिम में वर्कआउट कर रहे होते हैं तो उसी वक्त एलेक्स की बहन बिना कुछ ज्यादा बताए एलेक्स को कॉल करके फौरन घर पर आने के लिए कहती है। तो जाते जाते एलेक्स वहां के जिम बॉय से कहने लगता है कि तुम सोफी का ख्याल रखो और उसकी मदद करो, लेकिन वो जिम बॉय मदद करने के बहाने सोफी पर लाइन मारने लगता है। उधर दूसरी तरफ जब एलेक्स वापस अपने घर पर जा रहा होता है तो सड़क पर देखता है कि बाइक पर दो बंदे आकर किसी लड़की की चेन को खींचकर ले जा रहे हैं। इसके बाद एलेक्स फौरन अपनी गाड़ी से उतरकर उन दोनों का सामना करने की कोशिश करने लगता है। वो दोनों पहले तो एलेक्स को चाकू दिखाकर धमकाने लगते हैं, लेकिन जब उनकी बाइक स्टार्ट नहीं होती तो वो दोनों डर के मारे उस चेन को वहीं पर छोड़कर भाग निकलते हैं। उस सड़क के किनारे एक भिखारी बाइबल पढ़ रहा होता है। एलेक्स उस बंदे को कुछ पैसे देने लगता है तो बदले में वो बंदा एलेक्स को एक छोटा क्रॉस देने लगता है। एलेक्स जब वापस अपने घर पर आता है तो एलेक्स की फैमिली और हेमा की फैमिली वापस अपने अपने घर जा रहे होते हैं और उन्हीं से मिलने के लिए उसकी बहन का फोन आया था ताकि जाने से पहले वो सभी से मिल सके। दूसरे दिन से हेमा बहुत ही प्यार से एलेक्स के लिए खाना बनाने लगती है, लेकिन एलेक्स तो सोफी के प्यार में पूरी तरह से डूबा हुआ था। एक्चुअली सोफी इसी के ऑफिस में काम करती है। ये दोनों बाहर डिनर करते हैं। एलेक्स के घर वापस आने के बाद हेमा बहुत ही प्यार से एलेक्स के लिए खाना परोसने लगती है, लेकिन एलेक्स बहाना बनाने लगता है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे ठीक से डाइजेशन नहीं हो रहा। इस तरह बहाना बनाकर वो सो जाता है। बेचारी हेमा बहुत ही दुखी होने लगती है और सुबह होने के बाद अपनी माँ को फोन करके अच्छे डाइजेशन के लिए कौन सा खाना सही है उसकी टिप्स लेने लगती है। उसकी माँ उसको बताती है कि कर्ड राइस अच्छा रहेगा, तो हेमा कर्ड राइस बनाकर एलेक्स के ऑफिस जाने लगती है। इस तरह ऑफिस में एलेक्स सोफी को अपनी कैबिन में बुलाकर उसके साथ रोमांस करने की कोशिश करने लगता है, लेकिन सोफी थोड़ा जल्दी में होती है, इसलिए वो एलेक्स को दूर कर देती है। थोड़ी देर के बाद जब हेमा एलेक्स के कैबिन में आती है तो एलेक्स तो शॉक में रह जाता है। हेमा कहती है कि आज मैं आपके लिए ऐसा खाना लाई हूँ जो आपके डाइजेशन के लिए अच्छा रहेगा। इसके बाद वो प्लेट वॉश करने के लिए वॉशरूम में जाती है। उसी वक्त सोफी दोबारा एलेक्स के पास आकर उसको सॉरी बोलने लगती है कि सॉरी बेबी, मैं थोड़ा जल्दी में थी। इस तरह से वो जबरदस्ती एलेक्स के करीब आने लगती है और उसी वक्त हेमा बाहर आकर इन दोनों को एक साथ देख लेती है। ये देखते ही उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है और वो बहुत दुखी होकर वापस अपने घर जाने लगती है। दोस्तों, ये वही सीन है जो हमने मूवी की स्टार्टिंग में देखा था जब हेमा ने रोशन का एक्सीडेंट कर दिया था। अब कहानी यहाँ से प्रेजेंट डे पर आती है। जब हेमा वापस अपने घर पर आती है तो एलेक्स बहुत ही दुखी होता है। सीन दोबारा थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाने लगता है। एक्चुअली एक दिन एलेक्स को ये बात पता चलती है कि उसकी गर्लफ्रेंड सोफी उसी जिम बॉय के साथ इधर उधर घूम रही है। अब एलेक्स ये कंफर्म करने के लिए होटल में जाता है तो सच में उस दिन सोफी उस बंदे के साथ होती है, लेकिन यहाँ एलेक्स सोफी को कुछ नहीं कहता और वापस अपने घर पर आ जाता है। इसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहां एलेक्स हेमा के पैरों में गिरकर बहुत माफी मांगने लगता है कि सॉरी हेमा, मैंने तुमको धोखा दिया।
मुझे एक लड़की ने धोखा दे दिया। अब पता नहीं हेमा इतनी जल्दी कैसे मान गई, लेकिन इमोशनल होकर वो एलेक्स को माफ कर ही देती है, जिसके बाद दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। दूसरे दिन रोशन हेमा से मुलाकात करने लगता है और हेमा रोशन को एक जबरदस्त शॉकिंग बात बताने लगती है कि रोशन, तुम्हारे पास माँ नहीं है ना, उस माँ की कमी मैंने तुम्हारे साथ समय बिताकर पूरी की है। मेरी वजह से तुम्हें चोट लगी, इस बात का मुझे पछतावा है, इसलिए मैंने तुम्हारे साथ समय बिताया, लेकिन मैंने तुमसे प्यार नहीं किया। अब फाइनली रोशन हेमा से कुछ नहीं कहता और उसे बाय बोलकर वहां से निकल जाता है। उसके बाद हेमा और एलेक्स की जिंदगी बहुत ही खुशहाली से गुजरने लगती है। ये दोनों अपनी लाइफ में खुश होते हैं, लेकिन सडनली एक रात रोशन हेमा को मैसेज करता है कि मैं तुम्हारे घर के बाहर हूँ, प्लीज एक बार आ जाओ, मुझे तुमसे मिलना है। हेमा कॉल करके बताने लगती है कि तुम फौरन यहाँ से चले जाओ, मेरा तुम्हारा कोई मतलब नहीं, फिर क्यों मुझसे मिलने आए हो। लेकिन रोशन के जिद करने पर वो दरवाजा ओपन कर देती है। अब रोशन कहने लगता है कि मैं इंडिया छोड़कर फॉरेन जा रहा हूँ, तो जाते समय मैं तुमसे आखिरी बार मिलने के लिए यहाँ पर आया हूँ। इस तरह से जब ये दोनों बात कर रहे होते हैं तो उसी वक्त एलेक्स अपने कमरे से बाहर आता है, जिसे देखकर रोशन किसी जगह पर जाकर छुप जाता है। अब एलेक्स हेमा को देखकर कहने लगता है कि अरे आधी रात को तुम यहाँ पर क्या कर रही हो और जबरदस्त बारिश भी हो रही है। इस तरह से वो उसे बेडरूम में ले जाने लगता है। पर शॉकिंग बात यह होती है कि रोशन भी उसी बेडरूम में छुपा होता है। रोशन हेमा को जगाकर कहने लगता है कि तुम दरवाजा ओपन करो, मैं यहाँ से चला जाऊंगा। फिर जब हेमा और रोशन मेन दरवाजे के पास आते हैं तो रोशन हेमा को हग करके बहुत मिस करने लगता है। ठीक उसी वक्त एलेक्स अपने कमरे से बाहर आकर इन दोनों को एक साथ देख लेता है। फिर उसके बाद क्या था, एलेक्स एक चाकू लेकर हेमा और रोशन को मारने की कोशिश करने लगता है। दोनों के बीच जबरदस्त तरीके से हाथापाई होने लगती है और इसी बीच रोशन गलती से एलेक्स को मार देता है। अब अपने पति की लाश को देखकर हेमा फूट फूट कर रोने लगती है कि अभी अभी इसकी जिंदगी स्टार्ट हुई थी और इतनी जल्दी खत्म भी हो गई। वो रोशन को गालियां देने लगती है कि तुम्हारी वजह से मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई। अब पहले तो रोशन हेमा से कहने लगता है कि हेमा तुम फिक्र मत करो, मैं खुद पुलिस के पास जाकर सरेंडर हो जाऊंगा। लेकिन थोड़ी देर के बाद वो दोबारा हेमा से कहने लगता है कि नहीं हेमा, हम दोनों एक दूसरे के साथ जिंदगी गुजारेंगे, लेकिन पहले हम दोनों को एलेक्स की लाश को ठिकाने लगाना होगा। इस तरह से वो एलेक्स की लाश को एक बड़े से कपड़े में लपेट देते हैं। हेमा अभी तक शॉक में होती है, उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता कि वो क्या करे। वो बस रोशन की बातों को फॉलो करती रहती है। थोड़ी देर बाद रोशन हेमा से कहता है कि तुम यहीं पर रुको, मैं अभी बाहर जाकर आता हूँ और इस लाश को ठिकाने लगाने का इंतजाम करता हूँ। इस तरह से वो एक जगह फाइंड आउट करने के लिए बाहर चला जाता है। अब घर में हेमा अकेली होती है तो हेमा के साथ कुछ अजीब सा होने लगता है। अचानक से हेमा के सामने एलेक्स के माँ बाप हेमा के माँ बाप आकर फूट फूट कर रोते रहते हैं। वो हेमा को बहुत मारते पीटते रहते हैं और इसी बीच हेमा ये देखती है कि एलेक्स की लाश हवा में उड़ रही है। बाद में पता चलता है कि ये सब कुछ हेमा का एक नाइटमेयर है, इसने एक बुरा ख्वाब देखा है। वेल, अब बहुत देर हो चुकी होती है और रोशन अभी तक नहीं आया होता।
इसलिए ये चेक करने के लिए हेमा रोशन के घर पर जाती है तो उसे एक जबरदस्त शॉकिंग बात पता चलती है। वो देखती है कि रोशन उसके लिए एक लेटर छोड़कर गया है जिसमें लिखा है कि इस मामले को वो अब संभाल नहीं पाएगा, इसलिए वो इंडिया छोड़कर जा रहा है। ये लेटर पढ़ने के बाद हेमा के तो होश ही उड़ जाते हैं, बेचारी टूटकर बिखर जाती है। इसी दुख के साथ वो पैदल ही बाहर जाने लगती है और वहां वो देखती है कि कुछ पुलिस वाले उस जगह पर पेट्रोलिंग कर रहे हैं। पुलिस वालों को देखकर हेमा किसी जगह पर छुपने लगती है और तभी वो देखती है कि एलेक्स की डेड बॉडी उसको फॉलो कर रही है, मतलब उसे फिर से हेलुसिनेशन फील होने लगता है। वो डरकर इससे बचकर भागने लगती है और किसी जगह पर आकर बेहोश होकर गिर जाती है। थोड़ी देर बाद जब हेमा अपनी आंखें खोलती है तो ये किसी कब्रिस्तान में होती है। वो देखती है कि कुछ अघोरी बाबाओं ने हेमा को यहाँ पर लेकर आए हैं। अब हम यहाँ पर एक शॉकिंग चीज देखते हैं, जिस वजह से ये सिंपल सी मूवी इस मोड़ पर आकर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन जाती है। अब यहाँ पर हेमा के सामने हम उसी आदमी को देखते हैं जिसने उस दिन एलेक्स को क्रॉस दिया था, जब एलेक्स ने इस बंदे को पैसे दिए थे। वो बंदा पता नहीं कैसे सब कुछ जानता होता है, इसलिए वो ये सारी बातें हेमा के सामने करने लगता है और हेमा चुपचाप उसकी बातें सुनती रहती है। ये आदमी हेमा को एक वरदान जैसा कुछ देता है कि मैं तुम्हारी परेशानी को जानता हूँ और तुम्हारी गलती को सुधारने का मैं तुमको एक मौका देता हूँ। ऐसा कहते हुए वो हेमा को थोड़ा पीछे पास्ट में भेजता है। हेमा दोबारा उसी जगह पर आ जाती है जहां पर एलेक्स और रोशन एक दूसरे से झगड़ा कर रहे होते हैं। इस बार जब रोशन एलेक्स को मारने वाला होता है तभी हेमा रोशन को रोकने लगती है और एलेक्स को मारने नहीं देती। इसके बाद वो जोर से चिल्लाकर रोशन से कहने लगती है कि मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है और मैंने तुमसे बोला था कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती और ना मेरे मन में तुम्हारे लिए फीलिंग्स हैं, इसलिए यहाँ से चले जाओ, मेरे लिए मेरा पति ही इम्पोर्टेंट है। अब रोशन के जाने के बाद हेमा एलेक्स को हग करके बहुत रोने लगती है और उससे माफी मांगने लगती है। वो उसे अपनी और रोशन की सारी बात बताती है, जिसके बाद एलेक्स को भी अपनी गलती का एहसास हो जाता है और तब जाकर इस घर की लाइट वापस आती है। अब दोस्तों, कहने को तो इस मूवी में लास्ट में हेमा को वापस मौका मिल गया, लेकिन जो लोग ऐसा करते हैं भगवान उनको दूसरा मौका नहीं देते। इसलिए किसी को धोखा मत दीजिए, क्योंकि गलती एक बार हो तो अच्छा है, बार बार गलती करना खुद को खत्म करने जैसा है। इसलिए दोस्तों, इस मैसेज के साथ मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आपको ये मूवी कैसी लगी, मुझे comment करके जरूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें ताकि कोई भी नई मूवी आपसे मिस ना हो। अब मैं मिलूंगा आपसे अगली ऐसी ही मूवी के साथ। Till then take care and thanks for watching.